Welcome back दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं त्रिकोणमिति के बारे में। तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं त्रिकोणमिति यानी कि trigonometry. इसमें हम लोग एक त्रिभुज के बारे में बात करने वाले हैं जो हमेशा राइट एंगल हो, जो हमेशा 90 डिग्री का हो, ठीक है। तो 90 डिग्री वाला त्रिभुज जिसको समकोण बोला जाता है, तो समकोण में तीन जो होता है साइड्स होता है, जो नीचे जो है ये आपका बेस कहलाता है, इस भाग को लंब या परपेंडिकुलर बोलेंगे और इस भाग को बोलेंगे कर्ण, ठीक है, हाइपोटेनियस, इसको हिंदी से बोलते हैं कर्ण। नीचे बी का मतलब हो गया बेस का मतलब हो गया आपका आधार, और पी का मतलब परपेंडिकुलर, इसको बोलेंगे लंब। चलिए अब बात कर लेते हैं कि कर्ण या फिर लंब या फिर आधार, इन सबको निकालने का फॉर्मूला क्या है। अगर हम बात कर लेते हैं कि एच निकालने का फॉर्मूला, तो एच इक्वल टू होता है अंडर रूट पी का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, मतलब कि कर्ण बराबर अंडर रूट लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, ठीक है। ये पाइथागोरस थ्योरम से आया हुआ है। आगे अगर बात कर लेते हैं, अगर हमें पी निकालना है तो उसके लिए फॉर्मूला होता है अंडर रूट लंब का स्क्वायर, सॉरी कर्ण का स्क्वायर माइनस आधार का स्क्वायर, यानी हाइपोटेनियस का स्क्वायर माइनस बेस का स्क्वायर। और अगर हमें बी निकालना है तो नॉर्मल सा formula H square minus P square, इसमें प्लस होगा, इन दोनों में माइनस होगा, ठीक है। चलिए हिंदी मीडियम वाले इनको लंब, इनको कर्ण और इनको आधार बोलना है, क्लियर है। आगे देख लेते हैं, जैसे कि एक नॉर्मल सा ट्रिक है यहाँ पर देखिए, जब कभी भी हम लोग त्रिकोणमिति पढ़ते हैं तो त्रिकोणमिति का जो सिंबल्स है, जैसे कि छः सिंबल है, पहला हो गया आपका साइन, ठीक है, नेक्स्ट हो गया कॉस, देन टेन, उसके बाद कोसेक हो गया, देन सेक हो गया और कॉट, ठीक है। ये तीन सिंबल्स को लेकर के चलना है। एक फॉर्मूला है जो आप लोग को हमेशा याद रखना है कि कॉस थीटा का वैल्यू क्या होता है, साइन थीटा का वैल्यू क्या होता है, टेन थीटा का वैल्यू क्या होता है। इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है, तो इसको ट्रिक के जरिए समझेंगे। जैसे कि यहाँ पे P B P H H B, ठीक है, कैसे याद करेंगे? पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल। तो पंडित बद्री प्रसाद जैसे कि ऊपर में हो गया आपका साइन थीटा का वैल्यू, ये हो गया आपका बीच वाला कॉस थीटा का वैल्यू, और लास्ट वाला हो गया टेन थीटा का वैल्यू, ठीक है। उसी तरह नीचे हो जाएगा, नीचे से अगर देखना है तो ये हो जाएगा कॉसेक थीटा का वैल्यू, ये सेक थीटा का वैल्यू और ये आपका टेन थीटा का वैल्यू। अब समझेंगे कैसे, जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन आ जाएगा साइन थीटा का वैल्यू पूछ लेगा, तो साइन का हो गया ऊपर से पी बटे एच, वैल्यू क्या होगा पी बटे एच। साइन थीटा का वैल्यू पूछ ले तो परपेंडिकुलर को हाइपोटेनियस से माइनस कर, डिवाइड कर देना, ठीक है। तो पी बटे एच, कॉस थीटा का वैल्यू अगर पूछ ले तो हो जाए आपका बी बटे एच, बी बटे एच। नेक्स्ट देख लेते हैं टेन थीटा, उसी तरह टेन थीटा का वैल्यू हो जाएगा पी बटे बी, पी बटे बी। अगला अगर कोसेक थीटा पूछ ले, कोसेक थीटा पूछ ले तो नीचे से देखना आप एच बटे पी, एच बटे पी। उसी तरह सेक थीटा का वैल्यू पूछ ले, सेक थीटा का वैल्यू तो नीचे से एच बटे बी, एच बटे बी। इन सबको याद करना जरूरी है क्वेश्चंस को बनाने के लिए, ठीक है। उसी तरह यहाँ पे कॉट होना चाहिए, सॉरी यहाँ पे कॉट होना चाहिए, तो कॉट थीटा का वैल्यू पूछे तो बी बटे पी, बी बटे पी। तो ये छह रूल्स जो बेसिक है और इसको याद करना जरूरी है। हाइपोटेनियस का ये तीन फॉर्मूला, ठीक है, ये हाइपोटेनियस वाला, परपेंडिकुलर वाला और बेस वाला, ठीक है, पाइथागोरस का तीन फॉर्मूला, ये भी याद होना जरूरी है। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट आप लोगों को कंप्लीट हो गया होगा। चलिए अब थोड़ा सा आगे देखते हैं कुछ बेसिक फॉर्मूलाज के बारे में। जैसे कि यहाँ पर है, हमेशा याद रखिएगा sine square theta plus cos square theta बराबर वन होता है। क्लियर है? Sine square theta plus cos square theta बराबर वन होता है। तो अगर इन दोनों का वैल्यू वन होगा तो क्या हम ऐसे लिख सकते हैं, क्या इसको इस तरह से लिख सकते हैं, साइन स्क्वायर थीटा बराबर one minus cos square theta, और, और क्या लिख सकते हैं, cos square theta equal to one minus sine square theta. तो एक फॉर्मूला अगर याद हो गया तो हमें एक्स्ट्रा जो है दो फॉर्मूला एक्स्ट्रा याद हो जाएगा ऑटोमेटिकली। अगर sine square theta plus cos square theta equal to one, तो साइन स्क्वायर थीटा का value one minus cos square theta और कॉस स्क्वायर थीटा का value one minus sine square theta. Same concept होगा आगे कि sec square theta minus tan square theta equal to one, यहाँ प्लस था बाद बाकी और दो फॉर्मूला इसी तरह से आएगा जो कि माइनस में आएगा। सेक टेन का कंपेयर, ठीक है, सेक हमेशा टेन के कंपेयर में होगा और बीच में minus, sec square theta minus tan square theta equal to अगर वन होगा तो सेक स्क्वायर थीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा, one plus tan square theta. उसी तरह से टेन स्क्वायर थीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा, ये यहाँ जाएगा तो इसको इधर करना पड़ेगा, मतलब कि sec square theta minus one, ठीक है। इनको अगर इधर करना है तो ये प्लस वन इधर जाएगा माइनस वन, तो इससे दो फॉर्मूला फिर से निकल गया। आप लोग को क्या करना, फॉर्मूला को समझते चलना है। चलिए उसी तरह अगला कॉन्सेप्ट अगर देख लेते हैं, तो cosec square theta minus cot square theta, इसका भी वैल्यू वन ही होता है, ठीक है। अगर cosec square theta minus cot square theta equal to one है तो उस तरह से हम लोग कोसेक स्क्वायर थीटा का वैल्यू निकाल लेंगे one plus cot square theta, और फिर अगर हमें कॉट स्क्वायर थीटा का वैल्यू निकालना है तो कॉट स्क्वायर थीटा इधर जाएगा प्लस में और प्लस वन बराबर के इधर आएगा तो माइनस वन, तो बन जाएगा आपका cosec square theta minus one. तो यहाँ से भी दो फॉर्मूला उभर कर आया है। तो आप लोगों को बस फॉर्मूला को बढ़िया तरीका से समझना है, कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। फॉर्मूला को समझते हुए याद भी करना है। चलिए अगला कॉन्सेप्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है, हमेशा याद रखिएगा कि साइन थीटा इनटू, ठीक है, cosec theta equal to one होता है। अगर अपोजिट देखा जाए, थोड़ा सा यहाँ पे देखते हैं, अगर अपोजिट देखा जाए तो साइन का अपोजिट होता है कोसेक, ठीक है। उसी तरह कोस का अपोजिट होता है हमेशा सेक, और टेन का अपोजिट होता है हमेशा कॉट। क्लियर है। और मल्टीप्लाई में यहाँ पर अपोजिट वाला रूल्स फॉलो होता है। तो साइन थीटा इंटू पॉइंट का मतलब हो गया into cos theta equal to one होता है। तो यहाँ पर दो फॉर्मूला और उभर कर आएगा, जैसे कि साइन थीटा का वैल्यू पूछेगा तो वन बटे गुणा इधर आएगा भागा में कोसेक थीटा, और उसी तरह से अगर कोसेक थीटा पूछ ले तो वन बटे साइन थीटा हो जाएगा। अगला देख लेते हैं नेक्स्ट फॉर्मूला। नेक्स्ट फॉर्मूला है हमेशा cos theta into sec theta बराबर वन होता है, ठीक है। तो कॉस थीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा, वन बटे सेक थीटा, और फिर सेक थीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा, वन बटे कॉस थीटा। चलिए अगला देख लेते हैं। नेक्स्ट है, हमेशा याद रखिएगा tan theta into cot theta equal to one होता है। तो टेन थीटा का वैल्यू क्या लिख सकते हैं, वन बटे कॉट थीटा भी लिख सकते हैं, और फिर कॉट थीटा का वैल्यू हम लोग वन बटे टेन थीटा भी लिख सकते हैं। यहाँ तक क्लियर है। चलिए अगला कॉन्सेप्ट देख लेते हैं। ये अगला कॉन्सेप्ट है, हमेशा याद रखिएगा टेन थीटा का वैल्यू साइन थीटा बटे कॉस थीटा भी होता है, ठीक है। तो अगर टेन थीटा का वैल्यू साइन थीटा बटे कॉस थीटा होता है तो इस कंडीशन में हम लोग साइन थीटा का वैल्यू निकाल सकते हैं क्या, तो tan theta into cos theta, ठीक है। और, और कॉस थीटा का वैल्यू निकाल सकते हैं साइन थीटा बटे टेन थीटा, ठीक है। उसी तरह कॉट थीटा का वैल्यू साइन थीटा का अपोजिट, क्योंकि टेन का अपोजिट कॉस होता, कॉट होता है, टेन का अपोजिट कॉट होता है, तो टेन का अगर साइन बटे कॉस हुआ तो कॉट का कॉस बटे साइन अपोजिट हो गया, तो यहाँ से भी दो फॉर्मूला निकल जाएगा। इस कंडीशन में हम लोग कॉस थीटा बराबर लिख सकते हैं क्या, cot theta into sine theta. तो जैसा फॉर्मूला जैसा क्वेश्चन बोला जाए उस तरीका से हम लोग फॉर्मूला को पुट करेंगे, ठीक है, और आंसर को बनाएंगे। उसी तरह साइन थीटा का वैल्यू अगर बोल दिया जाए तो cos theta upon cot theta, cos theta को कॉट थीटा से अगर डिवाइड करेंगे तो साइन थीटा का भी वैल्यू आ सकता है। तो ऐसे आप लोग को क्या करना, पहले फॉर्मूला को रिवीजन करना, फॉर्मूला जितना हो सके उतना रिवीजन कीजिएगा तो ही जा करके आ, ये जो त्रिकोणमिति का जितने भी क्वेश्चन है उसको हैंडल करने सकिएगा, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा और बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में देख लेते हैं। अब थोड़ा सा आगे है 90 वाला रूल, ठीक है। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि अपोजिट मल्टीप्लाई में हमेशा अपोजिट होता है, लेकिन यहाँ पर देखा जाए 90 डिग्री वाला रूल्स जो होता है ना वो हमेशा साइन कॉस में कन्वर्ट होता है, ठीक है। 90 डिग्री वाला रूल, 90 डिग्री वाला रूल हमेशा साइन कॉस में चेंज होता है और कॉस साइन में चेंज होगा, ठीक है। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो टेन जो होता है वो कॉट में चेंज होगा और कॉट टेन में चेंज होगा, और कोसेक सेक में चेंज होगा और सेक कोसेक में चेंज होगा, 90 डिग्री वाला रूल में। तो फॉर्मूला किस तरह से बनेगा, अगर क्वेश्चन आ जाए साइन नब्बे माइनस थीटा, नब्बे डिग्री माइनस थीटा, तो ये होता है आपका कॉस थीटा, और उसी तरह कॉस नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर साइन थीटा, ठीक है। यहाँ पर लिख देते हैं कॉस नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर साइन थीटा, ऐसे हम लोग लिख सकते हैं। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो टेन का नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर कॉट थीटा, और उसी तरह कॉट नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर टेन थीटा। अगला कॉन्सेप्ट कि कॉसेक नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर क्या हो जाएगा, सेक थीटा, और उसी तरह सेक नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर cosec theta. चलिए अब लास्ट देख लेते हैं कॉन्सेप्ट कि विभिन्न कोणों का त्रिकोणमितीय जो अनुपात वैल्यू जो होता है ना, उसको कैसे करके बनाएंगे। दोस्तों ये वो वैल्यू जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और इसको निकालना भी बहुत ज़्यादा सरल है। एक बार अगर समझ लीजिएगा तो वैल्यू ऑटोमेटिक आप लोग का दिमाग में फिट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर देख लेते हैं, थोड़ा सा बेसिक यहाँ पर लिखना है, ठीक है। यहाँ पर आता है थीटा, इधर जितना भी है, जैसे कि ये हो गया आपका जीरो डिग्री का वैल्यू यहाँ लिखाएगा, नेक्स्ट थर्टी डिग्री का वैल्यू यहाँ लिखाएगा, फोर्टी फाइव डिग्री का वैल्यू यहाँ लिखाएगा, सिक्सटी डिग्री का वैल्यू यहाँ लिखाएगा और नाइन्टी डिग्री का वैल्यू यहाँ लिखाएगा। अब नाइन्टी डिग्री किसका होगा, जैसे कि यहाँ पर हो गया आपका साइन, ठीक है, साइन थीटा। तो साइन जीरो डिग्री का वैल्यू यहाँ पे लिखना है, साइन तीस डिग्री का वैल्यू यहाँ लिखना है, साइन पैंतालीस डिग्री का वैल्यू यहाँ लिखना है। उसी तरह साइन साठ का यहाँ होगा, साइन नब्बे का यहाँ होगा। अगला हो जाएगा cos theta, next tan theta, अगला देखेंगे cosec theta, next sec theta और लास्ट और लास्ट कॉट थीटा। क्लियर है आप लोग को, क्लियरली दिख रहा होगा। अब अगर देखा जाए बनाएंगे कैसे, ठीक है, यहाँ पर किस तरह से वैल्यू को पुट करना है, तो पहले थोड़ा सा रफ देख लेते हैं। यहाँ पर पहले यहाँ हम लोग लिखेंगे जीरो, फिर वन, फिर टू, थ्री और फिर फोर, फिर सब में चार चार से भागा कर देना और भागा करने के बाद सब में अंडर रूट डाल देना। अब जो वैल्यू आएगा वो इसका राइट आंसर निकलेगा, ठीक है। तो देख लेते हैं जीरो बटे फोर, किसी भी संख्या को अगर जीरो, जीरो से अगर भागा देंगे तो, तो जीरो ही आएगा। वन बटे फोर, तो फोर किसका स्क्वायर रूट होता है, फोर को लिख सकते हैं टू का स्क्वायर, और कभी भी स्क्वायर होता है तो रूट हट जाता है। और वन का स्क्वायर, यहाँ पर वन का स्क्वायर वन ही होता है, और इसके जगह पर हम लिख सकते हैं टू का स्क्वायर। कहने का मतलब है अंडर रूट वन बटे फोर को क्या लिख सकते हैं, वन का स्क्वायर बटे टू का स्क्वायर, और दोनों स्क्वायर से रूट हट जाएगा तो वन बटे फोर को वन बटे टू भी लिख सकते हैं, तो इसके जगह पर वन बटे टू आ जाएगा। चलिए यहाँ पर फोर के साथ रूट हट जाएगा, लेकिन टू के साथ तो रूट हटेगा नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं क्या, रूट टू बटे टू, ठीक है।
और यहाँ पर अगर रूट टू बटे टू आ गया, इसको अगर परिमेयकरण करेंगे तो वन बटे रूट टू हो सकता है, ठीक है। या फिर यहाँ पर हम इसको वन और टू बार काट देते हैं तो डायरेक्टली आंसर हो जाएगा वन बटे रूट टू। वन का स्क्वायर, वन के साथ तो कोई स्क्वायर आता नहीं, वन के साथ कोई रूट होता नहीं, तो वन बटे रूट टू इसको हम लिख सकते हैं। नेक्स्ट इसको हम क्या लिख सकते हैं, रूट थ्री बटे टू, ठीक है, रूट थ्री बटे टू, और ये तो हो जाएगा वन, और वन का स्क्वायर या फिर रूट दोनों बराबर ही होता है, तो इसको डायरेक्टली हम वन लिख सकते हैं। तो ये मेरा पूरा क्लियरली निकल गया, किसका किसका वैल्यू, जीरो डिग्री का वैल्यू, तीस डिग्री का वैल्यू, पैंतालीस डिग्री का, साठ डिग्री का, नब्बे का। बस इस वैल्यू को उसमें पुट कर देते हैं, जीरो, वन बटे टू, वन बटे रूट टू, रूट थ्री बटे टू, ठीक है, रूट थ्री बटे टू और वन, यहाँ पुट कर देते हैं। सबसे पहले क्या था, जीरो, दूसरा क्या था, वन बटे टू, तीसरा क्या था, तो वन बटे root two, next root three बटे टू और अगला है वन। बस इस वैल्यू को खाली याद कर लेना है, साइन के साथ जितना भी वैल्यू है बस इस वैल्यू को रट्टा लगा लेना है, नहीं तो जैसे हम लोग बनाए हैं उससे आप लोग को पहले सॉल्व करके और निकाल करके वैल्यू को पुट कर देना है, ठीक है। याद करना बेहतर है, जीरो, वन बटे टू, वन बटे रूट टू, रूट थ्री बटे टू और फिर वन, ठीक है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है। अब साइन का अपोजिट अगर कोस है तो बस इसको अपोजिट करके लिख देना है, ये वन है तो यहाँ पर वन, रूट थ्री बटे टू तो यहाँ पे रूट थ्री बटे टू, वन बटे रूट टू तो यहाँ पे वन बटे रूट टू, ये वन बटे टू तो यहाँ वन बटे टू, ये जीरो तो यहाँ पर जीरो। क्लियर है। अब टेन, तो हम लोग जानते हैं टेन का फॉर्मूला क्या होता है, साइन थीटा बटे कॉस थीटा बराबर टेन थीटा। तो बस इनके वैल्यू को क्या कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं। और कभी भी याद रखिएगा जीरो को वन से डिवाइड करेंगे तो जीरो ही आएगा। वन बटे टू को रूट थ्री बटे टू से डिवाइड करेंगे, टू से टू कट गया, बचा वन बटे रूट थ्री, वन बटे रूट थ्री। यहाँ भी रूट टू से रूट टू कट गया तो ओनली वन बचा, यहाँ भी टू से टू कट गया तो ओनली रूट थ्री बचा। और हमेशा याद रखिएगा वन डिवाइड बाय जीरो ये इनफाइनाइट रखिएगा हमेशा, क्लियर है, इनफाइनाइट। और उसके बाद देख लेते हैं अगला, तो कॉसेक है, तो क्या साइन का उल्टा कॉसेक होता है? एकदम होता है। तो साइन का उल्टा अगर कॉसेक हो गया तो जितने भी ये वैल्यू है साइन का, इसका अपोजिट कर देनी है। जीरो को क्या लिख सकते हैं, जीरो बटे वन। अगर जीरो को जीरो बटे वन होगा तो उल्टा वन बटे जीरो, और हमेशा वन बटे जीरो का वैल्यू इनफाइनाइट, हमेशा वन बटे जीरो का वैल्यू इनफाइनाइट। यहाँ पर वन बटे टू तो अपोजिट करेंगे तो ओनली टू हो जाएगा।
यहाँ पर वन बटे रूट टू अपोजिट करेंगे तो ओनली रूट टू बटे वन यानी रूट टू लिख सकते हैं। यहाँ पर रूट थ्री बटे टू अपोजिट करेंगे टू बटे रूट थ्री और वन तो वन बटे वन और वन बटे वन का वैल्यू क्या होता है आप लोग बताइएगा। वन बटे वन का वैल्यू वन ही होता है। चलिए अब कॉस का उल्टा कोसेक होता है। अगर कॉस का उल्टा कोसेक होता है तो वैल्यू को भी उल्टा कर देंगे। यहाँ भी वन बटे वन का वैल्यू वन ही होगा। इसको अपोजिट करेंगे रूट थ्री बटे टू तो टू बटे रूट थ्री लिखेंगे। अब इसका अपोजिट वन बटे रूट टू का उल्टा ओनली रूट टू बटे वन यानी रूट टू, इसका वैल्यू टू और ये जीरो, जीरो बटे वन को क्या लिखेंगे वन बटे जीरो, और हमेशा वन बटे जीरो को इनफाइनाइट लिखिएगा। चलिए अब कॉट देख लेते हैं। तो कॉट किसका अपोजिट, कॉट टेन का अपोजिट, तो टेन को लिखते हैं तो जीरो बटे वन का अपोजिट वन बटे जीरो, वन बटे जीरो को इनफाइनाइट लिखना है। नेक्स्ट वन बटे रूट थ्री तो लिखेंगे रूट थ्री बटे वन, रूट थ्री बटे वन को हम लोग रूट थ्री ही लिखेंगे, वन, ठीक है, तो वन का वन ही हो जाएगा। नेक्स्ट रूट थ्री है, रूट थ्री बटे वन, इसका अपोजिट क्या हो जाएगा वन बटे रूट थ्री, यहाँ हो जाएगा वन बटे रूट थ्री, क्लियर है। और ये यहाँ पर इनफाइनाइट है, तो इनफाइनाइट मतलब वन बटे जीरो, ठीक है। तो इनफाइनाइट अगर वन बटे जीरो हो गया तो इसका अपोजिट क्या हो गया जीरो बटे वन, और जीरो बटे वन का वैल्यू हमेशा जीरो ही होता है। तो इस तरह से आप लोग को वैल्यू खुद से जनरेट करके आप लोग याद कर सकते हैं, ठीक है। और क्वेश्चंस में इतना बड़ा आप लोग को चार्ट नहीं बनाना है, क्वेश्चंस आप लोग को जैसा आया जाए वैसे आप लोग को रट लेना है। जितनी भी वैल्यू है अगर आप लोग दो तीन बार प्रैक्टिस कीजिएगा तो ऑटोमेटिक दिमाग में बैठ जाएगा कि किसका क्या वैल्यू है, ठीक है। देखिए अधिकतर तीस डिग्री का, पैंतालीस डिग्री का और साठ डिग्री का हर एक एग्ज़ाम में हर एक क्वेश्चंस बनता है, ठीक है। और ये तो आप लोग का रेयरली रहता है, लेकिन नॉर्मली जीरो डिग्री या नाइन्टी डिग्री है तो तुरंत याद हो जाएगा, ठीक है। इनफाइनाइट से एक भी क्वेश्चंस नहीं आता है, इनफाइनाइट जहाँ भी है चार जगह है, इससे एक भी क्वेश्चंस नहीं आता है। तो इसको नहीं भी अगर याद कीजिएगा तो चलेगा, बट बाद बाकी जो भी वैल्यू है बढ़िया तरीका से याद करके, ठीक है, वो रखिएगा, ताकि नेक्स्ट क्लास हम लोग क्या करेंगे इससे रिगार्डिंग क्वेश्चंस बनाएंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास, थैंक यू.